Algebra में फॉर्मूले का फॉर्मेशन जब समझ जाते हैं तो आसानी से याद हो जाते हैं और फिर एप्लीकेशन में बड़ा मज़ा आता है, टेंशन नहीं रहता कि फॉर्मूला याद है कि नहीं। आज मैं जिन क्वेश्चंस की चर्चा करूंगा आप देखेंगे कि फॉर्मूले का एप्लीकेशन कैसे किया जाना चाहिए, याद भी वो कैसे रहता है। चलिए, इंग्लिश हिंदी दोनों में है, मज़ा आएगा। आगे बढ़ते हैं। पहला सवाल आपके सामने है, क्वेश्चन को देखिए। ये x plus six y is equal to eight है and x y is equal to two, x is greater than zero. What is the value of x cube plus two hundred sixteen y cube? two hundred sixteen क्या होता है? सिक्स क्यूब, यानी सिक्स वाई का क्यूब। तो थोड़ा गौर कीजिए तो x plus six y is equal to eight मतलब a plus b is equal to eight, like that है ना। तो a cube plus b cube बताइए, a cube plus b cube सीधा क्यों ना लिखें। देखिए देखिए ये, ये x cube plus six y cube ऐसा बोलते हैं। A cube plus b cube, a plus b, a plus b cube minus three into a into b into x plus six y. जल्दी बताइए, लिखेंगे ना। इस फॉर्मूले को मैं एक बार दिखा भी दूंगा, रुकिए ये क्वेश्चन होने दीजिए तो ठीक है। अब देखिए इसका वैल्यू रख देते हैं, ये क्या है एट क्यूब। आप एट को कॉमन भी ले सकते हैं, नहीं भी ले सकते हैं। देखिए six into three eighteen into x y का वैल्यू क्या है two into x plus six y क्या है एट। आप चाहे तो एट कॉमन भी ले सकते हैं, लेकिन छोटा नंबर है, नहीं भी लेंगे तो चलेगा। दिस इज फाइव हंड्रेड ट्वेल्व। और इसको कैसे बोलते हैं पता है? डबल हमेशा आसान होता है। अट्ठारह चौके बहत्तर दूना एक सौ चौवालीस का डबल दो सौ अट्ठासी। देखिए अक्सर स्टूडेंट को लेस करने में दिक्कत होती है, ट्वेल्व ऐड कर दीजिए तो ये five hundred twenty four minus three hundred हो जाएगा। कितने अच्छे से आप आंसर बोल सकते हैं जरा बताइए तो, बोल सकते हैं कि नहीं? टू हंड्रेड ट्वेंटी फोर आंसर। ये सॉल्व करने का जबरदस्त तरीका है, कैलकुलेशन का जबरदस्त तरीका है, ठीक है। मैं थोड़ा फॉर्मूला बता दूं। देखिए ऐसा है कि a प्लस बी का जो क्यूब होता है वो a cube plus b cube plus three a b a plus b होता है। तो मुझे बताइए कि अगर हम इसका वैल्यू निकालना चाहते हैं जो कि अभी था, तो ये क्या होगा? A plus b cube minus three a b a plus b, ये होगा कि नहीं बताइए? ये था ना जिसमें हमने इसका इस्तेमाल किया। और वहीं अगर रहे, वहीं अगर रहे ए माइनस बी का क्यूब, तो गौर कीजिए a cube minus b cube minus three a b a minus b होता है। और हमें अगर निकालना हुआ a cube minus b cube, तो क्या करेंगे? A minus b cube plus three a b a minus b. बहुत आसानी से याद रहेगा कि नहीं? दूसरे फॉर्मूला जिनका इस्तेमाल होगा मैं उसका फॉर्मेशन आपको दिखाऊंगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए, x plus y plus three is equal to zero given दिया हुआ है, then find the value of x cube plus y cube minus nine x y plus nine. ये क्या बताता है? X cube plus y cube ये क्या बताता है? ये बताता है, ये बताता है कि x plus y plus three is equal to zero है ना, इसका मतलब कि x plus y is equal to minus three है, और इसको क्यूब कर दीजिए तो x plus y cube is equal to क्या होगा? माइनस थ्री का क्यूब। अब देखिए इसको आप कैसे लिखना पसंद करेंगे, तो देखिए जिस रिजल्ट की जरूरत है आपको उसके मुताबिक x cube plus y cube, जल्दी बताइए, x cube plus y cube plus three x y into x plus y is equal to minus twenty seven लिखेंगे ना। बताइए हमें क्या दिख रहा है? X cube plus y cube, गौर कीजिए, प्लस थ्री एक्स वाई, हमारे पास एक्स प्लस वाई है ना, minus three is equal to minus twenty seven. थोड़ा अलर्ट रहना कि हम, हमें चाहिए क्या, जो चाहिए हम उसके संदर्भ में बात करते हैं ना। देखिए क्या है, माइनस नाइन एक्स वाई, ठीक है, चाहिए ना, प्लस नाइन है तो हम इसमें से प्लस नाइन है तो हम इधर क्यों न ले आए, यानी कहने का मतलब इसे माइनस एटीन और माइनस नाइन क्यों न लिखें, सो दैट कि प्लस नाइन क्यों ना हो जाए और एटीन माइनस एटीन आंसर क्यों ना हो जाए। जो प्रूव करना है उसके मुताबिक हम ट्रांसफॉर्म करते हैं। बोलिए समझ में आया आंसर क्या हुआ? माइनस एटीन आंसर। चलिए अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर थ्री बड़ा शानदार है। इफ, देखिए क्या अलर्ट रहने की जरूरत है, three x minus one by four x is equal to four, ठीक है, then find the value of sixteen x square plus one by nine x square. ये देख के एक बार ही लगता है कि बस अब तो बन गया, लेकिन नहीं बना। थ्री एक्स का होल स्क्वायर क्या होता है? नाइन एक्स स्क्वायर, लेकिन वहां तो one by nine x square है और minus one by four x है, तो फोर एक्स का स्क्वायर क्या होगा? सिक्सटीन एक्स स्क्वायर, बाई है वहां तो सिक्सटीन एक्स स्क्वायर है। सोचिए जरा क्या है और क्या करना है, बताइए बताइए बताइए। देखिए सबसे पहली बात है कि वी हैव, हम लोग को ये दिया हुआ है कि three x minus one by four x is equal to seven, ये दिया हुआ है। अच्छा, हमें वैल्यू निकालना है sixteen x square plus one by nine x square. अक्सर स्टूडेंट को दिक्कत होती है, यहां रहना चाहिए था, यहां पर ये वाला होना चाहिए था थ्री, मतलब नाइन एक्स स्क्वायर होना चाहिए था ताकि थ्री एक्स का होल स्क्वायर कर सकें, और यहां पर सिक्सटीन एक्स स्क्वायर होना चाहिए था ताकि फोर एक्स का होल स्क्वायर कर सकें। हमें ये पसंद नहीं है, कॉमन ले ले, हमें ये पसंद नहीं है, इसको भी कॉमन ले लें, तो बात ना हो जाए। अब जरा सोचिए क्या करते हैं, sixteen x square by nine x square common ले लेते हैं। सिक्सटीन एक्स स्क्वायर कॉमन ले लिया ये वाला, और नाइन एक्स स्क्वायर है, तो यहाँ नाइन एक्स स्क्वायर होगा कि नहीं, जल्दी बताइए। ठीक है, प्लस, और यहाँ पर हमने one by nine x square ले लिया, तो one by sixteen x square होगा कि नहीं। थोड़ा समझिए, देखिए ये कैंसिल बचा ना सिक्सटीन एक्स स्क्वायर, ये कैंसिल तो ये बचा ना। अब, अब, अब ये है क्या, ये जरूरी नहीं है कि हम लोग एक्स स्क्वायर लिखते, एक्स स्क्वायर हमने लिखा आपको समझाने के लिए ताकि दिक्कत ना हो। आइए, ये हमने कॉमन ले लिया तो क्या बचा, ये बचा थ्री एक्स होल स्क्वायर, मतलब a square plus one by four x b square, यही है ना। अब ये हमें लाना है, ए और बी तो समझ में आ गया। A square plus B square को दो तरह से लिख सकते हैं। हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए ए माइनस बी। तो अगर हम a minus b whole square लिखते हैं तो प्लस टू ए बी होगा, और यदि हम प्लस लिखते हैं तो माइनस टू ए बी होगा। जल्दी बताइए, क्लियर?
क्या आया बताइए, क्या आया बताइए। यहां पर सिक्सटीन बाई नाइन और ये क्या है, three x minus one by x whole square यानी सेवन का square minus three by two, sixteen by nine into forty nine double ninety eight plus hundred and one by two. जल्दी बताइए, यानी कहने का मतलब eight hundred and eight by nine answer होगा, eight hundred and eight by nine answer. बढ़िया क्वेश्चन है कि नहीं? चलिए अगले क्वेश्चन क्यों चले, देख लीजिए एक बार ठीक से। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, a plus b plus c is equal to sixteen दिया है, a square plus b square plus c square ninety दिया है और हमें a b plus b c plus c चाहिए। समझ में आ रहा है कि क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन क्या है? देखिए a plus b plus c whole square आप जानते हैं, a square plus b square plus c square plus two a b plus b c plus c a. तो ये एक तरह से एकदम सीधा क्वेश्चन हो गया। A plus b plus c क्या है, sixteen square, a square plus b square plus c square ninety. देखिए मैं लिख रहा हूं समझाने के लिए, कोई जरूरी नहीं है कि आप ये सबको लिखते चले। अरे टू फिफ्टी सिक्स में नाइन्टी लेस करना है, टू सिक्सटी सिक्स में नाइन्टी लेस करते हैं तो वन सिक्सटी सिक्स का हाफ एटी थ्री आंसर। लिखा जा रहा है समझाने के लिए, लेस करने का हंड्रेड बढ़ा दीजिए, टू फिफ्टी सिक्स है ना, टू फिफ्टी सिक्स माइनस नाइन्टी। अब ये सब समझाने के लिए, आप जानते हैं ये चीजें मन में होती हैं, ये चीजें लिखनी नहीं पड़ती। इसको हंड्रेड इंक्रीज करेंगे वन सिक्सटी सिक्स, मतलब a b plus b c plus c a is equal to one sixty six by two यानी एटी थ्री आंसर। बताइए क्लियर? और आज का पांचवा क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, x is equal to minus four, y is equal to minus one, then find the value of, निकालना है, सिंपली वैल्यू पुट करना है। देखिए four x cube plus five x square y plus two x y cube plus seven y cube, ये पूछा जा रहा है, जल्दी बताइए, ये समझ में आ रहा है?
is equal to four into minus four cube plus five into minus four square into minus one plus two into minus four into minus one square minus one cube और plus seven into minus one cube. कैसे लिखेंगे? देखिए ये क्या होता है, माइनस फोर क्यूब कितना, सिक्सटी फोर का डबल, वन ट्वेंटी एट का डबल, टू फिफ्टी सिक्स। ये वाला बताइए, ये माइनस और ये प्लस, माइनस ये सिक्सटीन इंटू फाइव एट्टी, इधर देखिए ये minus minus plus, four into two eight और ये minus seven, where x is equal to minus four, y is equal to minus one. ये वैल्यू हमने पुट किया है। देखिए कैसे करते हैं, ये दोनों तो माइनस है ना, ट्वेंटी लेके इसको दे दीजिए, तो three hundred thirty six and one, three hundred and thirty, three hundred and thirty six. देखिए देखिए गड़बड़ हो जाएगा, यानी minus three hundred and thirty five answer. ठीक है, क्लियर, समझ में आया? Algebra में क्वेश्चंस में जो फॉर्मूले का इस्तेमाल होता है, रटने की जरूरत नहीं है, उसके फॉर्मेशन को समझ लीजिए, टेंशन फ्री हो जाएंगे और फिर आसानी से आप उसका यूज कर पाएंगे। क्वेश्चन में जो दिया हुआ है और जो निकालना है उसके बीच क्या रिलेशनशिप है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है देखना। Okay, all the best, bye.